नमस्कार आप देख रहे हैं Mission 24 into 7 और मैं हूँ आपके साथ सिम्रंजी सिंग्ग सायापूर की सभी छोटी बड़ी ख़वरों को देखने के लिए हमारे चैनल Mission 24 into 7 को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन जरूर दबाएं ताकि कोई भी ख़वर आप से छूटे नहीं बारतिय खिसान यूनियन राश्टियता वादी ने अपनी मांगों को लेकर आज़ प्रतरसन किया जिलाध्यच के नेतरत में PWD कैस्ट हाउश पहुंचे किसान कारेकरताओं ने जमकर नारेबाजी करते वे प्रतरसन किया और सिटी मजिस्ट्रेट को अपनी मांगों से संबंदित ग्यापन सौपार जियापन में मांग की गई है कि सिंदौली शेत्र के गाउच चंदपई के रहने वाले किसान सेवा सिंग ने 16 अक्तूबर 2020 को मुडिया पुमार के ही रहने वाले आरती मोहित कुट्ता को अपनी धान की फसल बेची थी जिसका अभी तक भुपतान नहीं किया गया है किसान यूनियन ने मांग की है कि किसान का बकाय बुपतान कराया जाए और आरती के खिलाफ का रवाई की जाए किसान यूनियन ने ये भी मांग की है कि गाउच चंदपई से जालों की और जाने वाला खणजा वरसों पहले बिचाय गया था जो कि अब जरजर हो चुका है, ऐसे में रोड काट डामिकरन कराया जाए जिसे लोगों को राहत मिल सके हैं तेलहर पुलिस और आपकारी की सहियोक्त टीम ने अवैज सराब के साथ एक अभी हुक्त को ग्रिवतार किया है जबकि उसके दो साथी भागने में कामयाब रहे पुलिस को शूशना मिली थी कि शेतर के गाउं, बिरसंग, पुर इस्तेद, देशी सराब की दुकान पर मिलावटी सराब की विक्री की जाती है जिसके बाद पुलिस और आपकारी की टीम ने दुकान पर शापे मारी की यहां से भारी मात्रा में मिलावटी सराब बड़ा मही इस दोरान एक अव्यूक्त राजेश को भी पुलिस ने ग्रिफतार किया वहीं उसके दो साथे सुर्जीत और धरमवीर मौका पाकर फरार हो गए पुलिस को मौके से मिलावटी सराब, नकली की यूर पोड और ढखकन मिले फिलहाल पुलिस ने अव्यूक्त के खिलाफ मामला दर्जगर का रवाई सुरू कर दी है सिंधालिशेत्र के गाउं मढया दीनतारा प्रात्मिक विद्याले में तैनाद सहाइक अध्यापक पूर्षत अंतरता दिवस पर तिरंगा ना फहरानके आरोप में निलंबित करताई गया है दरसल ग्रामीडों ने सिकाइद की थी कि सोतंतरता दिवस पर वेद्याले में तिरंगा नहीं फैराए गया सिकाइद पर संग्यान लेते हुए जिला बेसिक सिच्चा अधिकारी ने सिच्चक हसन हैदर के खिलाफ निलंबन की करणवाई करते हुए उन्हें खंड सिच्चा कार्याले पुहें आटेश कर दिया गया है खंड सिच्चा दिकारी ने बताया कि सोतंतरता दिवस पर धोजा रोहों ना करने हराश्टी अपग पर लापरवाही और विभागी निर्देसों का पालन ना करने के कारण प्रत्थम दरश्टिया दोस्री पाई जाने पर सिच्च को निलंबित कर दिया गया है बंडा पुलिस ने डाइलेक 112 पुलिस को जूटी सूशना देकर गुमराह करने वाले दो लोगों को ग्रिफतार किया है ग्रिफतार किये गए दोनों अभ्यूगत स्रवन और सूरज इलाके के गाउं कमालपूर के रहने वाले हैं दरसल भी तेरा विवार के दिन दोलों लोगों ने डाइलेक 112 पुलिस को कॉल कर लड़ाई छगड़े की जूटी सूशना दी थी जब डाइलेक 112 की टीम मौके पर पहुंची तो इस रिकायत जूटी पाई गई पुलिस ने जूटी सूशना देने वाले दोनों अभ्यूगतों को ग्रिफतार कर कर रवाई सुरू कर दी है राष्ट्य किसान मजदूर संगठन ने किसानों के बकाया गन्ना भुकतान के लिए प्रधान मंत्री को संबोदित एग्यापन एसजियम पुआयं को सौपा मजदूर संगठन का कहना है कि यहां सरकार एक और चौदा दिन में भुकतान किया जाने की बात कह रही है पिछले लंबे समय से किसानों का बकाया भुकतान अभी तक नहीं किया जा रहा फिलहाल आज राष्ट्य किसान मजदूर संगठन के बैनरतले पुआयं में कठे हुए किसानों ने प्रधान मंत्री को संबोदित ग्यापन एसजियम पुआयं को सौपा कोटवाली पुलिस ने मुडवेल के दोरान दो साथिर बदमाशों को गरिफतार किया है जिनके पास से अवैद असलाह और भारी मात्रा में लूटा हुआ माल बरामद हुआ है मुखबिर की शूचना पर पुलिस ने डैम नहर पर बदमाशों को रोकने का प्रयास किया तो बदमाशों ने पुलिस पर फाइरिंग सुरू का दी इसके बाद पुलिस ने घेराबंदी करते हुए बदमाश अशोक और कमलेज सर्दाय को गरिफतार किया इनके पास से दो मोटर साइकल, चार लैक्टाप सहीत, कई मोबाईल फोन और कुछ गहने बरामद हुए बरामद किये गए सामान की कीमत लागों रुपए बताई जा रही है फिलहाल पुलिस ने बदमाशों को गरिफतार कर जेल फेडिया है समाजवादी पार्टी लोहिया वाहिनी ने अपने जिला का रेकाणी का विस्तार करते हुए बंडा के देलेलापुर के रहने वाले करमजी सिंग को चिला सचिफ की जिम्मेदारी सोपी समाजवादी लोहिया वाहिनी के चिला धैच वीपिन यादव और सपानेता सुविर सिंग चौखान ने करमजी सिंग को मनोने अन पत्र सौपत वे बदाई दी उत्रपर्देश के पूर मुख्यमंत्री कल्यान सिंग के निधन के बाद आज तेलहर में सोकसवा का आयोजन हुआ इस दोरान दरजनु युवाउने पूर मुख्यमंत्री के चेतर पर पुस्प आर्पित करते हुए ने सरधांजनी अर्पित की अपराधियों के गिलाब सायाहपूर पुलिस की कररवाई का सिलसले लगतार जारी है पुलिस ने आज अलग-अलग मामलों में 18 अपराधियों को गुर्फतार किया है थानर रोजा, पंड़ा और मदनपूर पुलिस ने अवैस असरों के साथ एक एक अभियुक्त को गुर्फतार किया तो वहीं अलग-अलग थानर शेतरों से नौ जुवारियों को भी गुर्फतार किया है और इसने कची सराब का कारोवार करने वाले 6 लोगों को विर्फतार किया जिनके पास से 100 लिटर कची सराब और भट्टी बरामद भी है इलहाल पुलिस ने सभी के खिलाफ कारवाई सुरू कर दी है गंगा सनलक्षन और आजादी अमरत मोहसब के अबसर पर गंगा ग्राम दोशपुर थोक में खेल कूद परतियोगिता का आयोजिन हुआ परतियोगिता में आसपाज के गाउं के युवाओं ने प्रतिबा किया जिसमें 400 मीटर दौड में अनूप यादव ने पहला श्रिवपाल सिंग ने दूतिय और शोबिदा वर्थी ने तेसरा इस्थान हासिल किया तो वहीं लंभी कूद में अनूप यादव ने पहला रितिक ने दूसरा और रूपेस ने तीसरा इस्थान हासिल किया विजय हुए सभी प्रति भागियों को प्रुस्कत किया गया